अल्मोडा से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है अल्मोडा के भैसिया चाना ब्लॉक के एक गाउ में मानसिक और शारिरिक रूप से बिमार बालिका से दुशकर्म करने की घटना सामने आ रही है अल्मोडा धौलचीना थाना क्षित्र के एक गाउनिवासी महिला ने पुलिस में तहरीर दी जिसमें बताया कि गुरुवार को वो अपनी जेठानी के वहां अपने पती के साथ मांगलिक कारे में शामिल होने गई थी जिसमें गाउं के अन्यलोग भी गए थे जिस पर वो अपनी नावालिक पुत्री को एक कमरे में रखकर बाहर से ताला लगा कर गए थे नावालिक पुत्री जो मानसिक और शारिरिक तोर पर बिमार है ना बोल सकती है और ना ही कुछ कह सकती है महिला ने आरोप लगाया कि जब वो शाम को वापस लोटे तो कमरे का दरवाजा तूटा था वहीं कमरे के अंदर बगल के गाउं का एक युवक था जिसने नावालिक के सांद दुशकर्म किया हला करने के बाद आरोपी वहां से भाग गया जिसके बाद गाउं के अन्य लोग भी एकत्र हो गए उन्हाने पुलिस से मामले में आरोपित के विरुद्ध उच्चित कारवाई करने की मांग की है इस मामले में पुलिस ने पॉक्सो एक्ट में मकदमा दर्ज कर मामले की जा आज शुरू कर दी है